विपक्ष की आचका पर पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट में आपसे थोड़ी देर में सुनवाई होगी शवाज शरीफ सुप्रीम कोर्ट पहुँच चुके हैं विपक्ष का इमरान खान पर आरोप लगा है कि इमरान ने जिप्टी स्पीकर से मिलकर साजेश रची है बड़ी ख़़ इस वक्ष़ के आपको बता रहे हैं विपक्ष की आचका पर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट थोड़ी ही देर में सुनवाई शुरू होने जा रही है शहवाज शरीफ जो विपक्ष के रिता हैं वो सुप्रीम कोट पहुँच चुके हैं और विपक्ष अमरान खान पर आरोप लगा रहा है कि अमरान ने जिप्टी स्पीकर के साथ मिलकर साजेश रची पाकिस्तान में चल रहे सियासी जामे के बीच और सुप्रीम कोट पर सुनवाई से पहले विपक्ष ने सेयग सुप्रेस कांफरेंस भी की और ये बड़ी कबर आपको बता दे कि सुनवाई शुरू हो गई है पाकिस्तान की सुप्रीम कोट में विपक्ष की याचका पर सुनवाई शुरू हो गई है कल जो कुछ भी हुआ पाकिस्तान में जो लोगतंतर का मकाल उड़ाया गया लोगतंतर की धज्जे उड़ाई गई उस पर विपक्ष ने याचका धायर की थी कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक बैटेक भी कियो उसके बाद सुप्रीम कोट भी गए आज के लिए सुनवाई चलिए और अब सुनवाई शुरू हो चुकी है पाकिस्तान की सुप्रीम कोट में विपक्ष की याचका पर और इससे पहले विपक्ष ने सायुक्त प्रेस कॉंफरेंस भी की बिलावल बुटो जर्दारी पूर प्रदान मंतरी नवाज शरीफ के भाई शाबाद शरीफ मीडिया से मुखातिब भी हुए ये बड़ी खबर आपको बता रहे इस वक्त की और यह देखे कोट के बाहर किस तरा के इंतजामात किये गए हैं बक्तर बंद गाडिया आप देख सकते हैं और विपक्ष ने कुछ देर पहले सायुक्त प्रेस कॉंफरेंस की बिलावल बुटो जर्दारी शाबाद शरीफ सभी लोगों ने मीडिया से मुखातिब वो हुए क्या कहा सुनाते हैं आइन की वाज़े खिलाव वर्जी की है आइन शिकनी की है क्यूंके चौबीस मार्च ये बड़ा इंपॉर्टन पॉइंट है चौबीस मार्च को स्पीकर ने एवान की मंच्छा के मताबक अदम एतमाद की मोशन को लीव गरांट की और अगर कोई एतरास था तो चौबीस मार्च को इस मोशन को यानि अदमे एतमाद की तहरीक को लीव गरांट क्यूंकी एसम्बली का पूरा एक नजाम है उनका एक लीगल बरांच होती है स्पीकर वो तमाम मराहिल तै करके जवाबत के मताबक फिर किसी एजंडा आइटम को एवान में टेबल करवाता है वगरना उसको अपने कमरे में आफिस में उसको रिजेक कर देता है तो अगर खुदाना खासता किसी आर्टिकल फाइव के जिम्रे में कोई चीज आ रही थी तो फिर स्पीकर ने 24 मार्च को इसी मोशन को हाउस की मंचा हाउस की अजासत के बाद क्यों लीव गरांट की वो अगर खुद इस्तीफा देता तो वो एक आएनी तरीके से इस प्रोसेस को शुरू कर सकता था दुसरा आएनी प्रोसेस क्या था कानूनी जमूरी प्रोसेस क्या है कि वोटिंग होता अदम एतमाद पे जो हमने करवाया और आप सब ने देखा कि 195 ये 197 वोट्स उसकरदाद के हक में थे और उससे ये हकुमत चला जाता हुआ क्या है हुआ ये है कि अमरान खान सदर पाकिस्तान डेपिटी स्पीकर स्पीकर मिली बगट एक साज़िश के तहत पाकिस्तान का आईन तोर के इमरान खान का एगो को संबाला है अब अदालत फैसला करें पाकिस्तान के अवाम फैसला करें क्या इमरान खान का एगो is more important or is the constitution of Pakistan more important? Is the National Assembly of Pakistan more important? Is the Supreme Court more important? ये फैसला अब होने जह रहा है